आज किस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध है, मतलब जो हम दैनिक जीवन में हम यहाँ पर हमारे आसपास जहाँ पर रह रहे हैं वहाँ के जो पदार्थ है क्या वो शुद्ध है क्या, तो यही जानेंगे है कि नहीं। तो इस प्रकार मैंने हेडिंग डाली, इसी प्रकार आपको हेडिंग डालनी साथियों। क्या है, छोटी सी डेफिनेशन है, इस तरह समझा दूंगा कि आपको यहीं पर याद हो जाए, क्योंकि मैंने लिख लिया, क्योंकि लिखता आपको टाइम लगता है, क्योंकि आपकी परीक्षा नज़दीक आ चुकी साथियों। अब आपको यहाँ पर बस याद करना है, ना कि वीडियो देखना है। क्लियर है? तो क्या है, दो ये सॉरी एक या एक से अधिक शुद्ध तत्वों या यौगिक से मिलकर बना पदार्थ क्या कहलाता है। अब यहाँ पर ध्यान देना, आप क्या कह रहा है, एक या एक से अधिक, मतलब एक तो ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, क्या है, एक या एक से अधिक, एक से अधिक दो हो गए, ये एक होगा। क्लियर है? एक या एक से अधिक मतलब दो हो गए, दो से अधिक शुद्ध तत्व, क्या क्या है ये शुद्ध तत्व, क्या है ये शुद्ध तत्व का यौगिक, मतलब ये यौगिक मतलब तीनों को जोड़ देना, तीनों को जोड़ना। क्लियर? यही क्या कहलाता है आपका पदार्थ कहलाता है। क्लियर है? क्या किया मैंने, एक या एक से अधिक, तो मैंने एक ले लिया, एक से अधिक कितना हो गए, दो हो गए। क्लियर है? तो एक या एक से अधिक शुद्ध तत्व, मैंने क्या ले ली, शुद्ध तत्व ले ले या यौगिक से मिलकर बना, मतलब इन तीनों से मिलकर बना क्या कहलाता है, पदार्थ कहलाता है। यही डेफिनेशन साथियों देखो, एक या एक से अधिक तत्व या अधिक शुद्ध तत्व या यौगिक से मिलकर बना मिश्रण पदार्थ कहलाता है। तीनों का मिश्रण मतलब जोड़ना, तीनों को मिश्रण मतलब मिक्सचर करना। क्लियर है? यही क्या कहलाता, पदार्थ कहलाता। उदाहरण देखोगे कापर और लोहा, कापर और लोहा में अधिकतर चीजें मिलाई जाती है जो पदार्थ कहलाती है। क्लियर है? यहाँ तक समझ में आ गया। यहाँ पर मैं पदार्थ की बात करूँ साथियों तो देखोगे आप पदार्थ में पदार्थ पदार्थ दो प्रकार के रहते हैं, एक शुद्ध पदार्थ अभी हमने पढ़ा यहाँ पर शुद्ध तत्व, ये देख लीजिए, यहाँ पर अभी मैंने बताया था आपको ये शुद्ध पदार्थ। क्लियर? तो एक तो होगा शुद्ध पदार्थ, एक क्या कहलाएगा मिश्रण। अपने डेफिनेशन अच्छे से देखी होगी तो उसी में आया था अधिक शुद्ध तत्व या यौगिक से मिलकर बना मिश्रण पदार्थ कहलाता है। क्लियर है? तो एक तो हो गया आपका शुद्ध पदार्थ भी आया था डेफिनेशन में, एक मिश्रण भी आया था। अब पदार्थ में दो चीजें हैं, पदार्थ में दो चीजें कौन कौन सी, एक तो तत्व भी आए थे, यौगिक भी आए थे, ये भी डेफिनेशन में आया था भैया, आपने देखा होगा। तो क्लियर है? शुद्ध पदार्थ में आ गए हमारे तत्व और यौगिक। मिश्रण में देखोगे समांगी और विषमांगी। क्लियर है? क्लियर है कि नहीं? यहाँ तक आप ध्यान से देखना। क्लियर साथियों? अब देखो यहाँ पर तत्व हो गए, यौगिक हो गया, मिश्रण में दो चीजें हैं, समांगी और विषमांगी। क्लियर साथियों? अब यहाँ पर देखोगे आप, यहाँ पर मैं बता दूं आपको मिश्रण की परिभाषा क्या है। जब दो या दो से अधिक तत्व अथवा यौगिक को किसी भी अनुपात में मिलाया जाए, क्या है, दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक, दो दो या दो से अधिक। क्लियर है? ये तो हो गए दो या दो से अधिक हो गए तीन। क्लियर साथियों, क्या है? जब दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक, अब यहाँ पर हम दो चीजें ध्यान रखना है, एक तो लिख लेते हैं तत्व और क्या कर लेते हैं एक यौगिक। क्लियर है? क्या कर लेते हैं यौगिक। क्लियर है यहाँ तक? थोड़ी सी टाइम जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ क्योंकि साथियों अच्छे से पढ़ना है। जब दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक को किसी भी अनुपात में मिलाया जाए, किसी भी अनुपात में मिलाया जाता है तो एक नए पदार्थ का निर्माण होता है। इसे किसी भी अनुपात में मिला दो, आप देखोगे इसे यहाँ पर भी मिला देता है इस अनुपात में। क्लियर? ये कर लेता हूँ या तीन ये से कर लेता हूँ। क्लियर? किसी भी अनुपात में मिला दो आप, ये दो है, इस तीन को इस तरह से मिला दो, इस तीन को ये आगे ले लो। क्लियर? कैसे भी आप मिलाओगे, मतलब इनको जोड़ दोगे, तीनों चारों को आप जोड़ोगे, यही क्या कहलाता है, मिश्रण कहलाता है। तो जब दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक को किसी भी अनुपात में मिलाया जाता है और किसी नए पदार्थ का निर्माण होता है, मतलब इन तीनों चारों से मिलकर क्या होता है, तो एक नया पदार्थ बनता है, उसे क्या कहते हैं, मिश्रण कहते हैं। क्लियर साथियों, समझ में आ गया मेरे हिसाब से अच्छे से? तो अच्छे से यहाँ पर पहले मैंने आपको बताया था पदार्थ की परिभाषा, ये देख लीजिए, अच्छे समझ में आ चुकी होगी। ये उसके उदाहरण क्लियर है। ये पदार्थ है शुद्ध पद, ये पदार्थ के अंदर दो चीजें होती है, क्या होती है, एक तो शुद्ध पदार्थ और एक है मिश्रण। क्लियर है? ये आ गया हमारा तत्व, ये यौगिक, ये समांगी मिश्रण, ये विषमांगी मिश्रण। क्लियर? मिश्रण की परिभाषा भी मैंने जस्ट आपको बताई, समझ जाकर कैसी, जब दो या दो से अधिक तत्व तथा यौगिक को किसी भी अनुपात में मिलाया जाता हो तो एक नए पदार्थ या यौगिक का निर्माण होता है, इसे क्या कहते हैं, मिश्रण कहते हैं। तो अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन ऑन करते चलेगा। मिलते हैं इसका अगले वीडियो में, जब तक के लिए अच्छे से मेहनत करते रहिएगा, अच्छे से पढ़ने में जुड़ जाइएगा।